देखे स्वागत है आपका एक बाद फिस से हमारे का अगरफिक लोडिंग इस्टेशन पर यह सूर हम लेका है थे लगबग एक से डेड़ महीने पहले डेड़ महीने लगबग हो चुगा भी है इनको और इनकी ग्रोथ रेट अभी थोड़ा रुकी हुई है और रुकी होने की वज़े सिर्पी है क्योंकि हमारी साइड में यह यूपी वैस्ट है या फिर दूसरी ड्रीजंस में भी मोसम खराब था इसके वैसे हमारे या पे जो कुल्लू होती है जासे प्रोडक्शन होता है मल्ली का वो प्रोडक्शन नहीं हो पाया इसलिए इनको इस्टोक की मल्ली खिलाने पड़ रही है देखिए जैसे आप देख पा रहे हो इस्टोक वाली मल्ली है जो हम इस्टोक कर रखते हैं महां से निकाल के लाए और यह इनको खिला रहे हैं और वह क्योंकि उतनी मीठी नहीं रहती जिसके वैसे इनका वेट लोस हो गया है और उमीद है कि जल्द ही इनका वेट वाफिसरी कार होगा और चुकि अभी फरवरी का महीना स्टार्ट हो चुका है तो अभी थोड़ा गरम दिन हो चुकि तक आप अगर बारिस नहीं होती है तो इनको प्रोपर ली ए फीड मिलत रहेगा और वजन क्विक वेट गेन होता है सीजन में मार्च अप प्रोपरली मिल पाता है अगर मोशम अच्छ रहता है और अगर मोशम थोड़ा गड़बनाट करता है तो दुबार से वही इस्टोक वाली मली इनको खिलाने पड़ेगी उसको वह इतनी अच्छे से काते नहीं है देखिए जैसा कि आप देख रहे हो वीडियो में अगर अगर आप ट्रेडर हो आप ट्रेडर नहीं हो माल सेल करते हो तो आप सेल कर सकते हो 140 140 रुपे प्रति किलो और मेरे वीडियो मेरे नमबर देता हूं और दूसरी वीडियो रहती है कि आप सारी जानकारी हम आपके साथ सेयर करते हैं इसमें को तो अगर आपके फाइदेगी है तो अच्छी बात है और दूसरों के साथ भी आप सेयर करो देखे दोस्तों यह है आज के लिए अगर आपको जानकरी अच्छी लगी तो आप वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड सरकल्स में भी है यह वीडियो सेयर कीजिए तब तक के लिए बाइबाई थैंक यू एंड कीप ओन वाचिंग